नमस्कार, वीकेबी की इस खास पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देश प्रदेश दुनिया की कुछ खास चुनिंदा खबरें जानेंगे, बने रहिए मेरे साथ। मायानगरी मुंबई में पहली बार एक गे सेक्स रैकेट का भांडाफोड़ हुआ है। यह गिरोह लोगों के वीडियो बनाकर उनको ब्लैकमेल करता था। पुलिस ने 3 युवकों को गिरफ्तार किया। वहीं महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने शिवसेना नेता संजय राउत के आरोपों पर जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि गठबंधन पर फैसला हम नहीं बल्कि कांग्रेस आलाकमान करती है। तो कोरोना को धीमी पड़ती रफ्तार को देखते हुए बीएमसी ने अब कहा है कि आगामी 27 जनवरी से स्कूलों को दोबारा खोला जा सकता है। उधर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले पर भाजपा हमलावर है। उन्होंने कहा कि नाना पटोले ने जिस मोदी नामक गुंडे की तस्वीर का जिक्र किया है उसका पूरा नाम और तस्वीर जारी करें। इसी बीच प्रदेश सरकार ने सरकारी पदों की भर्ती के लिए मौजूदा OMR पद्धति से परीक्षा के लिए नियुक्त न्यासा कम्युनिकेशन प्राइवेट लिमिटेड समेत 5 कंपनियों को दिया गया ठेका रद्द कर दिया है। प्रदेश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
मुंबई में पहली बार एक गे सेक्स रैकेट का भांडाफोड़ हुआ है। पुलिस ने इस मामले में 3 युवकों को गिरफ्तार किया। थाना मालवानी पुलिस ने बताया कि गिरोह पिछले कई महीनों से online dating gay app Grindr के जरिए सेक्स रैकेट चला रहा था। यह गिरोह लोगों के वीडियो बनाकर उनको ब्लैकमेल भी करता था। आरोपियों की पहचान इरफान फुरकान खान, अहमद फारूकी शेख व इमरान शफीक शेख के रूप में हुई। तीनों की उम्र 24 से 26 साल के बीच है। इस मामले में 2 आरोपी फरार हैं। आरोप है कि ऑनलाइन ऐप के माध्यम से गिरोह समलैंगिक लोगों से संपर्क करता था और पैसे लेकर सेक्स मुहैया करवाने का वादा करता था। मालवानी पुलिस ने बताया कि शिकायत मिली थी कि एक व्यक्ति की 5 लोगों ने पिटाई कर उसके पास से रुपए व कार्ड छीन लिए और उसका आपत्तिजनक वीडियो भी बनाया। उसके पास मौजूद पैसे, आभूषण व ATM card तक छीन लिया। किसी तरह युवक उनके चंगुल से आजाद हुआ। इसके बाद परिजनों की मदद से उसने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। इसी शिकायत के आधार पर 3 युवकों को गिरफ्तार किया गया। इनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने पहले ऑनलाइन ऐप के जरिए संपर्क साधा। सब कुछ तय हो जाने के बाद जब घेरा डाला तो उन्हें दबोच लिया।
महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने शिवसेना नेता संजय राउत के आरोपों पर जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि गठबंधन पर फैसला हम नहीं बल्कि कांग्रेस आलाकमान करती है। महाराष्ट्र में बीजेपी को सत्ता में आने से रोकने के लिए सोनिया गांधी ने शिवसेना एनसीपी के साथ गठबंधन पर मोहर लगाई थी। हालांकि अन्य राज्यों में कांग्रेस की स्थिति बेहतर है, ऐसे में शिवसेना और एनसीपी के साथ गठबंधन करने की कोई जरूरत दिखाई नहीं पड़ती। यह कोई जबरदस्ती की बात नहीं है, हमारी पार्टी अलग है, उनकी अलग। उधर शिवसेना के सांसद और वरिष्ठ नेता संजय राउत ने कांग्रेस पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि एनसीपी और शिवसेना ने गोवा में भी कांग्रेस के साथ मिलकर महाराष्ट्र की तरह महाविकास आघाड़ी स्थापित करना चाह रही थी। हालांकि कांग्रेस ने इसमें कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। शायद कांग्रेस को यह लगता है कि वह गोवा में खुद के दम पर सरकार बना लेगी। इसी वजह से कांग्रेस ने गोवा में एकला चलो का नारा दिया है। राउत ने कहा कि महाविकास आघाड़ी पैटर्न गोवा में दोहराने के हमारी तमाम कोशिशें नाकाम रही हैं। मुंबई में कोरोना की तीसरी लहर शांत होती दिख रही है। मुंबई ने तीसरी लहर का पीक 7 जनवरी को देखा था। 28.9% की पॉजिटिविटी रेट के साथ 20,971 नए केस आए थे। यह पिछले साल 3 अप्रैल को दूसरी लहर के पीक 11,573 से करीब करीब 2 गुना था। लेकिन मुंबई अब राहत की सांस ले रही है। बुधवार को मुंबई में 6,149 नए केस सामने आए। बीएमसी की ओर से बताया गया कि आगामी 27 जनवरी से स्कूलों को दोबारा खोला जा सकता है। बताया जा रहा है कि बीएमसी ने इसके लिए तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। बता दें कि राज्य सरकार ने 15 जनवरी तक स्कूलों को ऑफलाइन क्लासेस बंद रखने का निर्देश दिया, लेकिन कोरोना केस घट रहे हैं तो मुंबई में 27 जनवरी से स्कूलों को खोलने की सुगबुगाहट तेज हो गई है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने भी कहा कि 10 से 15 दिन में महाराष्ट्र में स्कूलों को खोलने का फैसला हो जाएगा। हालांकि स्कूल खोलने को लेकर अभी भी अभिभावक दो खेमे में बटे नजर आ रहे हैं। एक पक्ष पढ़ाई के नुकसान को देखते हुए स्कूल खोलने को सही करार दे रहे हैं, तो दूसरा खेमा इंतजार करने और ऑनलाइन पढ़ाई ही जारी रखने की वकालत कर रहा है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने दावा किया था कि जिस मोदी नामक गुंडे का उन्होंने जिक्र किया उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन भंडारा पुलिस ने ऐसे किसी भी व्यक्ति की गिरफ्तारी से इनकार किया है। अब बीजेपी ने नाना के दावे पर संदेह जताते हुए मोदी नामक गुंडे का पूरा नाम और उसकी तस्वीर जारी करने की मांग की है। प्रदेश बीजेपी उपाध्यक्ष माधव भंडारी ने कहा कि नाना पटोले गांव के गुंडे की फोटो और पूरी जानकारी सामने लाए। इधर महाराष्ट्र कांग्रेस महासचिव जाकिर अहमद ने बीजेपी पर आरोप लगाया कि वह जबरन बात का बतंगड़ बना रही है। पूरे वीडियो में नाना ने कहीं भी प्रधानमंत्री मोदी का उल्लेख नहीं किया है। इस बीच पटोले के बयान के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर मुंबई बीजेपी ने राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को ज्ञापन सौंपकर नाना के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है। गौरतलब है कि नाना पटोले का एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें ये कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि वह मोदी को पीट सकते हैं और गाली भी दे सकते हैं। बाद में नाना ने अपनी सफाई में कहा कि उन्होंने प्रधानमंत्री के बारे में नहीं कहा है। अब इस बयान को लेकर बीजेपी ने नाना सहित कांग्रेस को घेरना शुरू कर दिया है। बीजेपी का हर कोई नेता नाना पर बरस रहा है और नाना व उसके करीबी सफाई दे रहे हैं। प्रदेश सरकार ने सरकारी पदों की भर्ती के लिए मौजूदा OMR पद्धति से परीक्षा के लिए नियुक्त न्यासा कम्युनिकेशन प्राइवेट लिमिटेड समेत 5 कंपनियों को दिया गया ठेका रद्द कर दिया है। राज्य के सामान्य प्रशासन विभाग ने इस संबंध में शासनादेश जारी किया है। प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग, स्कूली शिक्षा विभाग और महाड़ा की परीक्षा भर्ती में पर्चा लीक और घोटाले के आरोपों के बाद सरकार ने यह कदम उठाया। बता दें कि इसके पहले महाविकास आघाड़ी सरकार ने महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग के दायरे में न आने वाले समूह बी और समूह डी के पदों की भर्ती के लिए महापरीक्षा पोर्टल पद्धति को बदलकर OMR vendor panel को नियुक्त किया था। महा IT द्वारा जारी टेंडर में 4 कंपनियों का चयन किया गया था। इसके तहत भर्ती के लिए OMR पद्धति से परीक्षा के लिए Messrs Mtech limited, Messrs GA software technology private limited, Messrs Ginger Webs private limited और Messrs Meta IT technology private limited को 5 सालों के लिए ठेका दिया गया था। अक्टूबर 2021 में हुई भर्ती परीक्षा के दौरान अभ्यर्थियों ने पर्चा लीक होने का गंभीर आरोप लगाया था। स्वास्थ्य विभाग की भर्ती परीक्षा पारदर्शी रूप से न होने पर सरकार की काफी आलोचना भी हुई थी।
बिहार में शराबबंदी पर जारी सियासत के बीच खबर है कि सरकार शराबियों को थोड़ी छूट दे सकती है, तो एक जद यूं कि विधायक ने पियक्कड़ सम्मेलन आयोजित करने का ऐलान किया। वहीं मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा यादव भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई। उन्हें डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भाजपा की सदस्यता दिलाई। तो बांग्लादेशी अभिनेत्री राइमा इस्लाम शिमू, जो कथित तौर पर कुछ दिनों पहले लापता हो गई थी, मृत पाई गई हैं। उनका शव ढाका के केरानीगंज में एक पुल के पास एक बोरी में मिला है। इसी बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया कि अमित पालेकर गोवा में आपके मुख्यमंत्री पद का चेहरा होंगे। उधर गणतंत्र दिवस समारोह इस बार सुबह 10 बजे नहीं बल्कि 10:30 बजे शुरू होगा। कम विजिबिलिटी की वजह से समय में बदलाव किया गया है। देश की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानते हैं, बने रहिए हमारे साथ।
बिहार विधानसभा के आगामी बजट सत्र में शराबबंदी को लेकर एक प्रस्ताव पेश किया जा सकता है। प्रस्ताव के अनुसार शराब के नशे में पकड़े जाने वालों को मौके पर ही जुर्माना भरकर छोड़ा जा सकता है। हालांकि ऐसा दोबारा करने वाले अपराधियों पर ये लागू नहीं होगा। दरअसल खबर है कि बिहार में शराबबंदी के खराब क्रियान्वयन को लेकर आलोचकों का सामना कर रही नीतीश कुमार सरकार उल्लंघन करने वालों को कुछ छूट दे सकती है।
इधर राज्य में शराबबंदी कानून की समीक्षा की चर्चा को लेकर सियासत गर्मा गई है। आरजेडी ने इसे लेकर नीतीश कुमार पर हमला बोला। राजद प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शराबबंदी पर पुनर्विचार करने जा रहे हैं। शराबबंदी पर विचार क्यों? इसका मतलब सीएम ने शराबबंदी पर हार मान ली। वहीं नीतीश कुमार के करीबी माने जाने वाले श्याम बहादुर सिंह ने खुले तौर पर ऐलान किया है कि ठंड खत्म होने के बाद वे सीवान के गांधी मैदान में पियक्कड़ सम्मेलन करवाएंगे। जेडीयू के पूर्व विधायक ने कहा कि सीवान के गांधी मैदान में हम पियक्कड़ सम्मेलन करवाएंगे, बस ठंड भर का इंतजार कर लीजिए। इस सम्मेलन से पता चल जाएगा कि राज्य में शराब पीने वाले और ना पीने वाले कितने लोग हैं। इस सम्मेलन ने जिन्हें शराब पीनी होगी वे पी सकते हैं। मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा यादव भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गई। उन्हें डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भाजपा की सदस्यता दिलाई। अपर्णा यादव प्रतीक यादव की पत्नी है। प्रतीक मुलायम सिंह की दूसरी पत्नी साधना गुप्ता के पुत्र है। अपर्णा 2017 के चुनाव में लखनऊ कैंट विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ चुकी है। इसी के साथ उनका सियासी सफर भी शुरू हुआ। हालांकि उस चुनाव में उन्हें रीता बहुगुणा जोशी से हार का सामना करना पड़ा। अपर्णा यादव मुलायम सिंह से भी ज्यादा शिवपाल यादव के करीब रही है। यही वजह है कि बीते दिनों शिवपाल ने उन्हें पार्टी के लिए कुछ करने के बाद टिकट की इच्छा रखने और भाजपा में शामिल न होने की सलाह दी थी। इसी बीच भाजपा नेतृत्व ने स्पष्ट किया है कि शामिल होने के लिए कोई पूर्व शर्त नहीं है। वैसे भाजपा को अपर्णा यादव के आने से जनाधार बढ़ने की कोई उम्मीद नहीं है और न ही वह पार्टी के लिए कोई नहले पे दहला जैसी स्थिति पैदा कर पाएंगी। हाँ, मगर इतना जरूर है कि चुनाव के मौसम में सपा संस्थापक के घर में सेंधमारी भाजपा का सबसे बड़ा संदेश होगा। इसे चुनावी मंच पर भाजपा के नेता अपने अंदाज में भुनाएंगे। बांग्लादेशी अभिनेत्री रायमा इस्लाम शिमू, जो कथित तौर पर कुछ दिनों पहले लापता हो गई थी, वो मृत पाई गई है। उनका शव ढाका के केरानीगंज में एक पुल के पास एक बोरी में मिला है। पुलिस की जांच में पता चला कि उस इलाके के स्थानीय लोगों ने सोमवार 17 जनवरी को कदमटोली क्षेत्र के अलीमपुर ब्रिज के पास अभिनेत्री का शव देखा और पुलिस स्टेशन को सूचित किया। शिमू के लापता होने के बाद रविवार को उनके परिजनों ने कालाबागान थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। रायमा की निर्मम हत्या की गई है। अभिनेत्री के शरीर पर चोट के कई निशान हैं। हत्या के बाद रविवार को रायमा इस्लाम शिमू का शव बोरे में बांधकर पुल के पास फेंक दिया गया। पुलिस के एक शीर्ष अधिकारी ने कहा कि शव पोस्टमार्टम के लिए सर सलीमुल्लाह मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेज दिया गया है और मामले की जांच की जा रही है। इधर दिवंगत अभिनेत्री के पति ने हत्या की बात कबूल कर ली है। रायमा ढाका के ग्रीन रोड में अपने परिवार के साथ रहती थी। उनके परिवार में पति और दो बच्चे हैं। रविवार सुबह जब वह शूटिंग के लिए घर से निकली थी, लेकिन देर शाम तक नहीं लौटी, तो फिर परिजनों ने कालाबागान थाने में शिकायत की थी।
5 राज्यों में विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की घोषणा हो रही है। नेताओं के दल बदलने का सिलसिला भी जारी है। इस बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री और आप पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया कि अमित पालेकर गोवा में आपके मुख्यमंत्री पद का चेहरा होंगे। अमित पालेकर भंडारी समाज से आते हैं। उनके नाम का ऐलान करते हुए अरविंद केजरीवाल ने कहा कि वो ऐसे शख्स को सीएम का चेहरा बना रहे हैं जिसके दिल में गोवा बसता है, जो गोवा के सब लोगों को साथ लेकर चलेगा। अभी तक गोवा के भंडारी समाज के मन में अन्याय की भावना है। पिछले 60 साल में इस समाज से केवल एक बार 2.5 साल के लिए सीएम बना था। गोवा विधानसभा चुनाव के लिए आपके मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार बनाए जाने के बाद अमित पालेकर ने कहा कि मैं आपको भ्रष्टाचार मुक्त गोवा की गारंटी दे रहा हूँ। हमें गोवा का खोया हुआ गौरव वापस मिलेगा, जिसका सपना सभी ने देखा था। मैं अपने कहे हर शब्द को रखूंगा, यह एक गारंटी है। उधर पूर्व सीडीएस विपिन रावत के भाई कर्नल विजय रावत ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से मुलाकात की। कर्नल रावत जल्द भाजपा में शामिल हो सकते हैं। एक चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा कि मेरी विचारधारा भाजपा से मिलती है। इस बार गणतंत्र दिवस समारोह के वक्त में कुछ बदलाव किया गया है। गणतंत्र दिवस परेड इस बार सुबह 10 बजे नहीं बल्कि 10:30 बजे शुरू होगी। रक्षा मंत्रालय के सीनियर अधिकारी के मुताबिक कम विजिबिलिटी की वजह से फ्लाई पास नहीं दिख पाता था, इसलिए इस बार समय में बदलाव किया गया है। रक्षा मंत्रालय के अधिकारी के मुताबिक इस बार ऑटो चालकों, मजदूरों, सफाई कर्मचारियों, फ्रंटलाइन वर्कर्स के लिए समारोह में सीटें रिजर्व रखी गई है। वे एक तरह से समारोह के स्पेशल गेस्ट होंगे। इस बार राजपथ पर दोनों तरफ 10 बड़ी एलईडी स्क्रीन लगाई जा रही है ताकि जो लोग दूर बैठे हैं उन्हें भी सारे कार्यक्रम साफ दिख सकें। गणतंत्र दिवस समारोह के लिए जो निमंत्रण पत्र भेजे जा रहे हैं उनमें अश्वगंधा, एलोवेरा जैसे औषधीय पौधों के बीज दिए जाएंगे ताकि लोग निमंत्रण पत्र फेंकने की बजाय घर ले जाएं और बीज लगाएं। बीटिंग रिट्रीट में इस बार 1000 से ज्यादा ड्रोन आज़ादी का अमृत महोत्सव की थीम पर अपना शो पेश करेंगे। वहीं हवाई हमले के खतरे को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने उड़ने वाले मशीनी उपकरणों व ऐसी तमाम अन्य चीजों के इस्तेमाल पर पूरी तरह से रोक लगा दी है।
चीन के डर से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अब दाजू पन बिजली परियोजना पर हुए आतंकी हमले में हताहत हुए चीनी नागरिकों को अरबों रुपए का मुआवजा देने जा रहे हैं। महत्वपूर्ण बात यह कि पाकिस्तान कानूनी रूप से या समझौते की शर्त के रूप में मुआवजा देने के लिए बाध्य नहीं था। वहीं ईरान से बढ़ते मिसाइल खतरे के बीच इजराइल ने अपने एरो 3 एंटी बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया, तो चीन ने पूर्वी लद्दाख में अपनी निर्माण गतिविधियां और तेज कर दी हैं।
पैंगोंग ली झील के पास उसका पुल निर्माण का कार्य लगभग पूरा होने वाला है। इस बीच एयर इंडिया ने कहा कि अमेरिका में 29 जनवरी से 5G internet के कारण अमेरिकी उड़ानों में कटौती या बदलाव करने पड़ेंगे। उधर संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि TS Tirumurti ने कहा कि 1993 में मुंबई में हुए बम धमाकों के जिम्मेदारों को पाकिस्तान की सरकार ने न केवल संरक्षण दिया बल्कि उन्हें 5 सितारा होटल में रुकवाया भी, वहां उनका आतिथ्य किया गया। दुनिया भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
आखिरकार चीन की धमकी से पाकिस्तान घुटने टेकने पर मजबूर हो गया है। वहां के प्रधानमंत्री इमरान खान अब दासू पनबिजली परियोजना पर हुए आतंकी हमले में हताहत हुए चीनी नागरिकों को अरबों रुपए का मुआवजा देने जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार पाकिस्तान सरकार 36 चीनी नागरिकों को मुआवजा देगी, जिसमें से 10 की आत्मघाती हमले में मौत हो गई थी, वहीं 26 अन्य घायल हो गए थे। कंगाली की हालत से गुजर रहे पाकिस्तान की मुआवजा देने में अनाकानी करने से चीन ने काम बंद करने की धमकी दी थी। इस पूरे मामले में महत्वपूर्ण बात यह है कि पाकिस्तान कानूनी रूप से या समझौते की शर्त के रूप में मुआवजा देने के लिए बाध्य नहीं था। इसके बाद भी इमरान खान सरकार चीनी धमकी के आगे झुक गई। चीनी कंपनी ने मुआवजे के रूप में 3.7 करोड़ डॉलर की भारी भरकम राशि की मांग की थी। चीन की दादागिरी का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि उसने जो मुआवजा मांगा था वह चीन में इसी तरह से होने वाले हमले में मिलने वाले मुआवजे से भी ज्यादा था। बता दें कि चीन की CPEC परियोजना लगातार पाकिस्तान में झटके खा रही है। एक तरफ जहां काम की रफ्तार धीमी हुई है, वहीं नए प्रोजेक्ट की मंजूरी भी दोनों तरफ से ठप हो गई है। ईरान से बढ़ते मिसाइल खतरे के बीच इजराइल ने अपने एरो 3 एंटी बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। इजराइल ने धरती के वायुमंडल के बाहर ही दुश्मन मिसाइल को तबाह कर दिया। इस दौरान इजराइल ने कई महत्वपूर्ण क्षमताओं का परीक्षण किया, जिसे तत्काल इजरायली वायुसेना इस्तेमाल कर सकती है। इससे पहले गत दिसंबर महीने में ईरान ने एक साथ 16 मिसाइलें दागकर इजराइल को बड़ी चेतावनी दी थी। इजराइल का एरो वेपन सिस्टम मिसाइल प्रतिरक्षा श्रृंखला का हिस्सा है, जिसे उसने हाल के वर्षों में ईरान, लेबनान के हिजबुल्लाह या गाजा पट्टी में फिलिस्तीनी समूह हमास के साथ भविष्य के किसी भी टकराव में खुद को बचाने के लिए विकसित किया है। इजराइल के रक्षा मंत्रालय ने मिशन को सफल बताते हुए कहा कि एयर डिफेंस सिस्टम ने लक्ष्य का पता लगा लिया और उस पर 2 एरो 3 इंटरस्पेस मिसाइलें दागी। इस प्रणाली को अमेरिकी मिसाइल रक्षा एजेंसी के सहयोग से रक्षा क्षेत्र के सरकारी उपक्रम इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज ने विकसित किया है। पिछले साल 11 दिनों तक गाजा युद्ध के दौरान इजराइल की कम दूरी की मिसाइल प्रतिरक्षा स्पष्ट रूप से प्रदर्शित हुई थी, जब फिलिस्तीनी समूह हमास ने इजराइल पर 4000 से अधिक रॉकेट दागे थे।
चीन ने पूर्वी लद्दाख में अपनी निर्माण गतिविधियां और तेज कर दी है। सीमा विवाद को लेकर भारत के साथ जारी सैन्य वार्ताओं के बीच उसने इन्हें रोका नहीं है। खबर है कि पेंगोंग त्सो झील के पास उसका पुल निर्माण का कार्य लगभग पूरा होने वाला है। गलवान इलाके में भी वह सड़कें व पुल बना रहा है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने उपग्रह से ली गई तस्वीरें जारी करते हुए यह दावा किया है। पेंगोंग त्सो झील इलाके की उपग्रह से मिली नई तस्वीरों से पता चलता है कि चीन ने इस झील के उत्तरी व दक्षिणी तटों को जोड़ने के लिए पुल का निर्माण कार्य शीतकाल में और तेज कर दिया। यह पुल भारत द्वारा दावा की जा रही सीमा रेखा के एकदम करीब और दशकों से चीन के कब्जे में रहे हिस्से में बनाया जा रहा है। यह तस्वीरें अंतरिक्ष फर्म मैक्सर टेक्नोलॉजीज ने जारी की है और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा जारी तस्वीरों के साथ उनका विश्लेषण किया गया है। खबरों में कहा गया है कि चीन ने झील के उत्तरी इलाके में निर्माण कार्य पिछले साल सितंबर में शुरू किया था। यह अब दक्षिणी तट से कुछ मीटर दूर ही बाकी रह गया है और लगभग पूरा होने की कगार पर है। यह पुल करीब 315 मीटर लंबा है। एयर इंडिया ने कहा है कि अमेरिका में 19 जनवरी से 5G internet के कारण अमेरिकी उड़ानों में कटौती या बदलाव करने पड़ेंगे। अमेरिकी उड्डयन नियामक फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा था कि 5G के कारण विमान के रेडियो अल्ट्रामीटर इंजन और ब्रेक सिस्टम में बाधा उत्पन्न हो सकती है, जिससे रनवे पर विमान के लैंड करने में दिक्कत आ सकती है। अमेरिकी विमानन कंपनियों ने FAA को पत्र लिखकर कहा था कि 5G की तैनाती से विमानन क्षेत्र में बड़ा संकट खड़ा हो सकता है। इन कंपनियों में United Airlines, American Airlines, Delta Airlines शामिल है। भारत और अमेरिका के बीच एयर इंडिया के अलावा दो अन्य कंपनी यूनाइटेड एयरलाइंस और अमेरिकन एयरलाइंस उड़ान सेवा देती है। इन विमानन कंपनियों ने पत्र में कहा है, हवाई अड्डे के रनवे के 2 मील के दायरे को छोड़कर पूरे अमेरिका में कहीं भी 5G internet सेवा बहाल करे। उधर एयर इंडिया ने ट्वीट किया कि अमेरिका में 5G संचार सेवा की तैनाती को लेकर भारत से अमेरिका में हमारी सेवा में 19 जनवरी से कटौती या बदलाव करनी पड़ सकती है। इस संबंध में ताज़ा जानकारी से जल्द ही अवगत कराया जाएगा। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि TS त्रिमूर्ति ने कहा कि 1993 में मुंबई में हुए बम धमाकों के जिम्मेदारों को पाकिस्तान की सरकार ने न केवल संरक्षण दिया बल्कि उन्हें 5 सितारा होटल में रुकवाया गया, वहां उनका आतिथ्य किया गया। यह वही पाकिस्तान है जिस पर आरोप है कि उसने डी कंपनी के दाऊद इब्राहिम को छिपा कर रखा है। वैश्विक आतंकवाद रोधी परिषद द्वारा आतंकवाद के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में उन्होंने कहा कि आतंकवाद और अंतर्राष्ट्रीय संगठित अपराध के बीच संबंधों को पूरी तरह से पहचाने जाने की आवश्यकता है और उनसे सख्ती से निपटना चाहिए। तिरुमूर्ति ने कहा कि अगस्त 2020 में पहली बार पाकिस्तान ने स्वीकार किया था कि दाऊद इब्राहिम उनके यहाँ मौजूद है। ऐसा तब हुआ था जब सरकार ने 88 प्रतिबंधित आतंकी संगठनों व उनके नेताओं पर व्यापक प्रतिबंध लगाए थे।
उन्होंने कहा कि अपने राजनीतिक, धार्मिक एवं अन्य मकसदों के चलते आतंकवाद का वर्गीकरण करने की संयुक्त राष्ट्र के कई सदस्यों की प्रवृत्ति खतरनाक है। यह प्रवृत्ति दुनिया को 11 सितंबर 2001 को अमेरिका में हुए हमलों से पहले की उस स्थिति में ले जाएगी जब आपके आतंकवादी और मेरे आतंकवादी के रूप में आतंकवादियों का वर्गीकरण किया जाता था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।